नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। POLITICAL SCIENCE MOST ONELINER series में ये पांचवा वीडियो नोट है। इससे पहले हम चार वीडियो नोट आपके लिए पब्लिश कर चुके, जिनका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम मुख्यतः आपके भारतीय राजनीतिक विचारक जो हैं, जो आपके UPPGT के सिलेबस में दे रखे हैं, उन पर इन प्रश्नों को लेकर आए हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा और आप इसे LIKE SHARE भी करके जाएंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आपके लिए मोस्ट वन लाइनर क्वेश्चंस का ये एक वीडियो। क्वेश्चन नंबर 80 तक हम कर चुके, 81 पे देखेंगे। वह विद्वान जिन्होंने मनु को अपने ग्रंथ कामसूत्र में धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता माना है। देखिए, जिन्होंने, वो विद्वान कौन है, पहले आंसर सुन लीजिए। वो है दोस्तों वात्स्यायन। वात्स्यायन का जो ग्रंथ है वो है कामसूत्र। इन्होंने मनु को इसमें धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता बताया है। धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता। प्रश्न आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है कि वात्स्यायन ने धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता किसे बताया है, या फिर वात्स्यायन ने धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता मनु को अपने किस ग्रंथ में बताया है। तो सारे ही प्रश्नों का इसमें आपको हल मिल गया। फिर से मैं आपको बता देता हूं, जल्दबाजी की कोई भी काम नहीं है। वह विद्वान जिन्होंने मनु को अपने ग्रंथ कामसूत्र में धर्मशास्त्र का आदि प्रणेता माना, वो विद्वान है दोस्तों वात्स्यायन। ठीक है, क्लियर हुआ। चलिए क्वेश्चन नंबर 82 देखिए। मनुस्मृति के बारे में यह कथन किसका है कि मनुस्मृति बाइबल की अपेक्षा कहीं अधिक अनुपम, उत्कृष्ट और बौद्धिक ग्रंथ है। ये नीत्शे का कथन है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। छोटा सा नाम है, बड़ा कथन है, लेकिन इन्होंने कहा है कि मनुस्मृति बाइबल की अपेक्षा, तुलना की है इन्होंने। नीत्शे ने क्या की है? तुलना की है कि बाइबल से तुलना करके इन्होंने कहा है कि बाइबल की अपेक्षा कहीं अधिक क्या है, ये अनुपम है, उत्कृष्ट है और बौद्धिक ग्रंथ है। इन कीवर्ड्स को ध्यान में रखिएगा। बाइबल के साथ तुलना की है किसकी? मनुस्मृति की। किसने की है? नीत्शे ने। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखिए आपका 83। मनु के अनुसार द्वैधी भाव का अर्थ क्या होता है? ठीक है, आपको द्वैधी भाव का अर्थ कौटिल्य का भी देखना पड़ेगा, मनु का भी देखना पड़ेगा, जिसका पूछा जाएगा उसी का आंसर आपको देना है। तो मनु के अनुसार द्वैधी भाव का अर्थ क्या है दोस्तों? सामान्य सी लैंग्वेज में मैं आपको बता दूं कि परिस्थिति के अनुसार राजा क्या करेगा, शासक क्या करेगा, अपनी सेना को दो भागों में विभाजित करके तैनात करेगा। ये जो उसकी क्रिया होगी ये द्वैधी भाव होगी। क्या होगी? द्वैधी भाव। ठीक है, तो मनु के अनुसार द्वैधी भाव क्या होगी? परिस्थिति के अनुसार अपनी सेना को दो भागों में विभाजित कर तैनात करना ही क्या होगा? द्वैधी भाव। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट देखिए तो अभी तक आपको हमारा ये काम पसंद आ रहा है तो लाइक का बटन दबा दीजिए, बाद में आप चले जाते हैं। 84 मनुष्य के अनुसार कर संग्रहण की स्थिति में राजा के द्वारा जिस बात का ध्यान रखना चाहिए वो कौन सी बात है, खास बात सुनिए। मनु कहते हैं कि कर का बाहर नहीं ये भार है। क्या है ये? भार। कर का भार गरीब जनता पर कम व अमीर पर अधिक होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। किसको? कर संग्रहण की स्थिति में राजा को अपनी प्रजा में ये ध्यान रखना चाहिए, बाहर को आप ध्यान में नहीं रखें, बाहर भार, ठीक है, वेटेज। तो कर का भार जो है, वजन जो है, वो गरीब जनता पर तो कम होना चाहिए और अमीर पर उसका वजन अधिक होना चाहिए। मतलब अमीरों से ज़्यादा टैक्स लो, गरीबों से कम टैक्स लो। ये कौन कहते थे? मनु कहते थे कि कर संग्रहण की स्थिति में राजा को इस बात को ध्यान में रख लेना चाहिए। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए 85, मनु का न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में जो शर्त थी वो क्या थी? सबसे बड़ी बात, मनु की न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में जो बात थी वो सुनो। न्यायाधीशों के लिए यथासंभव हो कि न्यायाधीश ब्राह्मण हो। परिस्थितिवश, परिस्थिति के अनुसार दो अन्य वर्ण के सदस्य भी नियुक्त किए जा सकते हैं, परंतु किसी भी स्थिति में शूद्र तो होना ही नहीं चाहिए। शूद्रों का इन्होंने बिल्कुल विरोध कर दिया। इन्होंने कहा कि न्यायाधीशों में जहां तक संभव हो कैंडिडेट जो हो वो ब्राह्मण होना चाहिए। परिस्थिति के अनुसार हम चलें तो दो अन्य वर्ण के सदस्य भी नियुक्त हो सकते हैं, परंतु दो अर्ण, दो अन्य वर्ण के सदस्यों का मतलब ये नहीं कि आप शूद्र को नियुक्त कर दोगे। शूद्र के लिए न्याय व्यवस्था में न्यायाधीश बनने के लिए कोई भी स्थान नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये मनु का मानना था। 86 देखिए, यह परिभाषा किसने दी कि मनुष्य की जीविका और जिस भूमि पर वे रहते हैं दोनों ही अर्थ हैं। ठीक है भाई, अतः वह शास्त्र अर्थशास्त्र है जिसमें मनुष्यों वाली भूमि के लाभ व उसका पालन करने के उपायों का वर्णन किया गया। कौटिल्य का सबसे बड़ा ग्रंथ अर्थशास्त्र है। अर्थशास्त्र एक राजनीतिक ग्रंथ है। परिभाषा कौटिल्य की है ये। कौटिल्य कहते हैं कि मनुष्य की जीविका एक पॉइंट और जिस भूमि पर वो रहते हैं दो पॉइंट, इन दोनों को ही क्या कहते हैं? अर्थ कह देते हैं। ठीक है, अर्थ कह देते हैं। अतः वह शास्त्र अर्थशास्त्र है जिसमें मनुष्यों वाली भूमि के लाभ और उसका पालन करने वाले उपायों का वर्णन किया गया है। ये कौटिल्य का कथन है अर्थशास्त्र के बारे में, ध्यान में रखिएगा। ठीक है दोस्तों, इतने सरल तरीके से, इतने प्रभावी तरीके से मैं आपको बता पा रहा हूँ ना, ये जो मुझे मोटिवेशन मिलता है, शक्ति मिलती है, ये सब और सर्व, सब और सब आपकी बदौलत मिलती है। आपके जो COMMENT आते हैं ना, वो सामने ना होते हुए भी मुझे सामने आकर ऊर्जा देते हैं, तो इसके लिए आपको दिल से धन्यवाद।
87 कौटिल्य के द्वारा राजा की दिनचर्या को दिन रात के कार्यक्रम में कितने प्रकार में बांटा गया है? कौटिल्य के द्वारा, चाणक्य के द्वारा राजा, एक राजा की दिनचर्या किस प्रकार की होनी चाहिए, उन्होंने अपने ग्रंथ में लिखा है। उन्होंने कहा है कि 24 घंटे की जो दिनचर्या है दिन और रात की, उसको 16 घड़ियों में उन्होंने बांटा है। 16 घड़ियों में उन्होंने बांटा है। किसने? राजा ने। अब देखिए, आपके पढ़ने का, आपके रिवीजन करने का तरीका ये भी हो सकता है कि मैंने यहाँ पर इस प्रश्न को यहाँ पे पॉइंट कर दिया कि 24 घंटे में 16 घड़ियाँ। अब आप इन 16 घड़ियों के बारे में पढ़ सकते हैं जो कि कौटिल्य ने एक राजा के लिए विभाजित करके बताई हैं 24 घंटों को 16 घड़ियों में। ओके दोस्तों, तो ये पॉइंट मैं आपको एक तरीके से आपको पॉइंट्स पे भी टिप करता हूँ, वो भी आपके दिमाग में हिट करने चाहिए। 88 प्रजा के सुख में राजा का सुख है, बहुत अच्छी बात है। प्रजा के हित में राजा का हित है, बहुत ही अच्छी बात है, अगर ऐसी ही सोच राजा की है तो। राजा के लिए प्रजा के सुख से भिन्न अपना सुख नहीं होना चाहिए। मेरा सुख, मैं राजा या आप राजा, मैं राजा नहीं, आप हैं राजा। आप राजा हैं, आपकी नज़र में सुख क्या होना चाहिए? जो आपकी प्रजा का सुख हो। आपकी प्रजा सुखी तो आप भी सुखी। ये कौटिल्य का कथन है। प्रजा के सुख में राजा का सुख है, ये तो कई बार आपको परीक्षाओं में पूछा जा चुका है, ऐसा मिल चुकेगा। पूरा सेंटेंस जो आ जाइए तो प्रजा के हित में ही राजा का हित है, बात एक ही है। राजा के लिए प्रजा के सुख से भिन्न कोई सुख नहीं होना चाहिए। तो इतने बड़े सेंटेंस में उलझ कर आपको नहीं रहना है, आपको सीधी सी बात ये रख लेनी है, प्रजा सुखी तो राजा सुखी। ठीक है, ये किसने कहा? कौटिल्य ने। 89 कौटिल्य के अर्थशास्त्र में अधिकरणों की संख्या कितनी है दोस्तों? तो अधिकरणों की संख्या है दोस्तों पंद्रह। कितनी है? पंद्रह। कौटिल्य ने ज्ञान की चार शाखाएँ बताई, वो कौन कौन सी हैं? प्रश्न ये भी बन सकता है, कौटिल्य ने ज्ञान की कितनी शाखाएँ बताई? चार शाखाएँ बताई। चार शाखाएँ कौन कौन सी हैं? त्रयी है, वार्ता है, आन्वीक्षिकी है और दंडनीति है। ये किसने बताई? कौटिल्य ने। कौटिल्य ने ज्ञान की चार शाखाएँ बताई, त्रयी, वार्ता, आन्वीक्षिकी और दंडनीति। प्रश्न ये भी बन सकता है कि निम्न में से कौटिल्य की कौन सी ज्ञान की शाखा नहीं है, या उपरोक्त में से कौटिल्य की ज्ञान की शाखाएँ हैं। ठीक है, तो आपको ये चारों ध्यान में रखनी है, त्रयी, वार्ता, आन्वीक्षिकी और दंड नीति। 91 जेपी नारायण के बारे में। जयप्रकाश नारायण को भारतीय समाजवादी दर्शन का मानस पिता किसने कहा? प्रोफेसर विमल प्रसाद ने। प्रोफेसर विमल प्रसाद कहते हैं कि जयप्रकाश नारायण भारतीय समाजवादी दर्शन के मानस पिता हैं। ठीक है, 92 देखिए, जयप्रकाश नारायण या जेपी नारायण किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाने की बात करते हैं या करते हैं या करते थे? ठीक है, ये दल विहीन लोकतंत्र को अपनाने की बात करते थे, दल विहीन लोकतंत्र। 93 जयप्रकाश नारायण के समग्र क्रांति का क्या आशय है? इस समग्र क्रांति से संबंध किसका है? जयप्रकाश नारायण का, जेपी नारायण का। इसका आशय क्या है, मतलब क्या है? सुनो, व्यवस्था में मूलभूत परिवर्तन व ऐसी व्यवस्था की स्थापना हो जो आर्थिक सामाजिक न्याय पर आधारित हो, यही है समग्र क्रांति का आशय। जो भी व्यवस्था चल रही है उसमें मूलभूत परिवर्तन वह ऐसी व्यवस्था की स्थापना होनी चाहिए जो सामाजिक आर्थिक न्याय पर आधारित हो। ऐसी व्यवस्था चाहते थे जेपी नारायण, जयप्रकाश नारायण। 94 देखिए, माई पिक्चर ऑफ सोशलिज्म, ये रचना किसकी है? जेपी नारायण की है। माई पिक्चर ऑफ सोशलिज्म, ठीक है, जेपी नारायण। 95 भारत का अब्राहम लिंकन व मार्टिन लूथर किस महापुरुष को कहा गया? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत का अब्राहम लिंकन व मार्टिन लूथर की संज्ञा दी गई है। अंबेडकर ने हिंदू धर्म के उत्थान में सबसे बड़ी समस्या किसे कहा? तो अस्पृश्यता या छुआछूत को इन्होंने हिंदू धर्म के उत्थान में, हिंदू धर्म के विकास में सबसे बड़ी रुकावट, सबसे बड़ी समस्या कहा। 97 what Congress and Gandhi have done for the untouchables, ये पुस्तक किसकी है? तो ये डॉक्टर अंबेडकर की ही किताब है, what Congress and Gandhi have done for the untouchables. 98 देखिए दोस्तों, नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस ने पूर्ण स्वाधीनता को कांग्रेस व देश का लक्ष्य कब घोषित किया? 1929, 1929 में। क्या लाहौर अधिवेशन था क्या? मैं सही हूं? आप सुन रहे हैं अभी तक, वीडियो नोट देख रहे हैं तो COMMENT कर दीजिए। ओके, 99 देखिए, गुट निरपेक्षता का अर्थ क्या है दोस्तों? अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के शक्ति गुटों से पृथक रहकर स्वतंत्र विदेश नीति का संचालन करेंगे हम, गुट निरपेक्षता। जवाहरलाल नेहरू ने इस चीज को अपनाया भारत देश के लिए कि जितने भी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में पावरफुल ग्रुप्स बने हुए हैं, हम किसी भी ग्रुप्स की तरफ नहीं जाएंगे, नहीं झुकेंगे। हम क्या करेंगे? स्वतंत्र रहकर अपनी विदेश नीति का संचालन करेंगे। यही है गुट निरपेक्षता।
हंड्रेड, ये लग गया अपना शतक। नेहरू, श्री नेहरू की मृत्यु से देश का एक युग समाप्त हो गया, ये कथन है डॉक्टर राधा कृष्णन का। डॉक्टर राधा कृष्णन का ये कथन है कि नेहरू जी की मृत्यु के बाद उन्होंने कहा कि देश का एक युग ही समाप्त हो गया है। ये किसका कथन है? डॉक्टर राधा कृष्णन का। तो दोस्तों, इस वीडियो नोट में ये प्रश्न थे कुछ जो हमने आपको बताए। पिछले बार वाले वीडियो नोट में 62 नंबर पे प्रश्न में आपके एक किताब का नाम था, जो भूल सुधार भी हम यहाँ पे कर लेते हैं। उस किताब का नाम था दो, दोस्तों आपके एथिक्स एंड पॉलिटिक्स, ऐसे ही कुछ नाम था उस किताब का, जहाँ पे मैंने आपको बता दिया था कि ये रचना प्लेटो की है। बल्कि कुछ दोस्तों का COMMENT आया, उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये रचना किसकी है? अरस्तु की है। ओके, मैंने प्लेटो क्यों लिखा ये भी आप सुन लीजिए, और अरस्तु की ये रचना है ये वाला आप राइट कर लीजिएगा। मैंने मेरे उसमें तो एडिट कर दिया है, वीडियो में एडिट कैसे होगा, ठीक है। तो प्लेटो है, प्लेटो था लेकिन अरस्तु आएगा, एथिक्स एंड पॉलिटिक्स। प्लेटो इसलिए कहा दोस्तों क्योंकि प्लेटो की जो रिपब्लिक है, प्लेटो की जो किताब है रिपब्लिक, उसमें इन्होंने कहीं ना कहीं इस टर्म को यूज़ किया है एथिक्स एंड पॉलिटिक्स को, क्योंकि ये फॉर्मूला सुकरात प्लेटो अरस्तु पे जाता है। प्लेटो अरस्तु के क्या है? गुरु हैं। तो इसीलिए जिस सोर्स से मैंने उठाया था वहाँ पर प्लेटो दे रखा था। हालांकि अधिकतर मान्य जो चीज़ है कि एथिक्स एंड पॉलिटिक्स जो रचना है ये अरस्तु की है। काफ़ी सर्च करने के बाद मैं ये कह रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो नोट में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में। भूल सुधार करते रहेंगे, गलतियां नहीं होंगी तो हम काम कैसे करेंगे, और मेरी गलतियों को भी आप इतने हंसी खुशी स्वीकार के मुझे प्रेम से बताते हैं, इन सभी के लिए आपका धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नोट में आपके लिए और नए अच्छे प्रश्नों के साथ।